हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है vipin giri और आप देख रहे हैं erick computer. आज हम बात करेंगे कैसे हम अपनी हार्ड ड्राइव का डाटा recover करें। ये अपनी एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव भी हो सकती है, आपके डेस्कटॉप या लैपटॉप की इंटरनल हार्ड ड्राइव भी हो सकती है, या आपकी pen drive भी हो सकती है, जो अक्सर कभी किसी भी कारणवश raw partition में कन्वर्ट हो जाती है। यानी कि हम अपनी pen drive का अगर स्पेस देखें तो वो प्रॉपर्टीज़ में ज़ीरो ज़ीरो दिखाता है। पूरी हार्ड ड्राइव अगर हम उसे ओपन करें तो वो फॉर्मेट होने के लिए पूछता है। तो उस कंडीशन में कैसे हम अपनी हार्ड ड्राइव का या pen drive का या एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव का डाटा recover करेंगे, वो भी बिना डाटा के लॉस किए, वो आज हम इस video में देखेंगे। इस video में मैं आपको दो स्टेप बताऊंगा। पहला स्टेप सीएमडी कमांड के थ्रू और दूसरा स्टेप आफ्टर सीएमडी के थ्रू। तो पहला स्टेप में हो सकता है इस कंडीशन में जो मैंने अप्लाई किया है, यहाँ पर हमारा पहले स्टेप में ही डाटा recover हो जाता है, वो भी बिना लॉस के। बट इसके साथ साथ मैं आपको दूसरा स्टेप भी बताऊंगा कि हो सकता है कुछ लोगों का डाटा recover हो या किसी की हार्ड ड्राइव पे वो कमांड रन ही ना करे, यानी कि सीएमडी कमांड के थ्रू जिसके थ्रू हम डाटा recover करेंगे वो रन ही ना करे, तो उसको रन कराने के लिए क्या दूसरा स्टेप है तो वो इस video में मैं दिखाएंगे। तो इस video को बिना स्किप किए देखिए और चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जरूर कर दे, और हाँ, बेल आइकन का घंटा प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको आगे आने वाली ऐसी इंटरेस्टिंग video आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरी एक एच ड्राइव है जो कि एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है। अगर इसकी प्रॉपर्टीज चेक की जाए तो प्रॉपर्टीज में आप देखेंगे यहाँ पर जीरो जीरो बाइट स्पेस दिखा रहा है। तो इसको एक बार हम डिवाइस मैनेजर में भी चेक कर लेते हैं। मैं राइट क्लिक करके this PC पर राइट क्लिक किया, मैनेज पे क्लिक किया। यहाँ पर हमारा डिवाइस मैनेजर ओपन हो चुका है। डिवाइस मैनेजर में एक बार हम अपना देख चुके हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं डिस्क ड्राइव पर मेरी ये डब्ल्यू डी की पासपोर्ट हार्ड ड्राइव है, जो कि जीरो ब्लैंक दिखा रहा है, यानी कि partition रो गया। एक बार डिस्क मैनेजमेंट में भी देख लेते हैं। आप देख सकते हैं ये टू टी बी की हार्ड ड्राइव है, जिस पे raw partition R A W raw partition show हो रहा है और मेरा सारा डाटा इसी हार्ड ड्राइव में, बट आप देखेंगे तो इसकी प्रॉपर्टीज जीरो जीरो है। तो इस कंडीशन में कैसे हम अपनी हार्ड ड्राइव का डाटा recover करेंगे वो हम इस video में देखेंगे। तो पहला स्टेप क्या है, तो उसके लिए हमें चलना होगा सीएमडी पे। तो स्टार्ट में जाके हम टाइप करेंगे सीएमडी। सीएमडी टाइप करने के बाद Command Prompt को हम run as a administrator open करेंगे। Run as a administrator open करने के बाद हमें यहाँ पे एक कमांड टाइप करनी है। वो कमांड क्या है वो हम देख लेते हैं।
वो कमांड है यहाँ पर चेक डिस्क। तो मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ CHKDSK और स्पेस देके जो हमारा ड्राइव लेटर है, यानी कि जो हमारी हार्ड ड्राइव है उसका ड्राइव लेटर देंगे। हमारी हार्ड ड्राइव एच है, कॉलन स्लैश एफ, ये हमारी कमांड है। इस कमांड को टाइप करने के बाद हम जस्ट एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद आप देखेंगे कि हार्ड ड्राइव का प्रोसेस होना स्टार्ट हो गया। इस प्रोसेस को मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में कर देता हूँ जिससे आपका टाइम बचे। तो इसको प्रोसेस को हम चलने देते हैं। आप देख सकते हैं जितने भी करप्ट इसके इंडेक्स हैं सबको रिपेयर करने स्टार्ट कर दिया इसने। आ, तो गाइस ये प्रोसेस चलने देते हैं। आप देखेंगे इस प्रोसेस में मेरी हार्ड ड्राइव का डाटा रिकवर हो जाएगा, आ, क्योंकि मैं ऑलरेडी करके चुका हूँ, ये रिकॉर्डेड वीडियो है। तो बट उसके बाद कभी-कभी किसी का हो सकता है कि आपकी चेक डिस्क कमांड ना चले। उस कंडीशन में क्या करना है, या चेक डिस्क ये रिकवर होने के बाद मेरा इस प्रोसेस में डाटा रिकवर हो जाता है, बट हो सकता है आपकी कंडीशन में डाटा रिकवर ना आए, ये प्रोसेस ना चले। तो उसके लिए हमें क्या करना है वो सेकंड स्पेस में, वो सेकंड जो स्टेप है मैं उसमें बताऊंगा। तो एक बार मैं आपको चेक करा देता हूँ। यहाँ पर मेरा पूरा ये कंप्लीट प्रोसेस हो चुका है। आ, मैं एक बार ड्राइव चेक कर लेते हैं। टू टी बी की जो हमारी ड्राइव जो मैंने स्कैनिंग पे लगाई थी एच आर ड्राइव, तो यहाँ पर देख सकते हैं एच ड्राइव हमारा जो पहले ब्लैंक दिखा रहा था जीरो जीरो, अब हमारा यहाँ पर हार्ड ड्राइव फुल दिखा रहा है, यानी कि हमारा जो भी डाटा था इसमें आ चुका है। तो एक बार मैं अपनी ड्राइव को ओपन करके दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मेरी इस ड्राइव में आ, मेरा सारा कंप्लीट डाटा यहाँ पर शो हो रहा है। तो अब चलते हैं इसके बाद सेकंड स्टेप में। सेकंड स्टेप तब हमें यूज़ करना है जो हम जब इस कंडीशन में हमारा डाटा रिकवर ना हो। तो सेकंड स्टेप क्या है आ, वो मैं बता देता हूँ।
तो चलिए चलते हैं सेकंड अपने स्टेप पे। सेकंड स्टेप क्या है, जो भी हमारी हार्ड ड्राइव है, जो रो partition ड्राइव है, ये रो नहीं है बट इसको रो मान लीजिए क्योंकि मेरा हार्ड ड्राइव का डाटा रिकवर हो चुका है। तो अगर जो आपकी जिसपे आपकी सीएमडी कमांड ना चले या उस कमांड के प्रोसेस के बाद भी आपका डाटा रिकवर ना हो, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है। तो स्टेप टू, स्टेप टू क्या है, आपको उस ड्राइव को सिलेक्ट करके उसके प्रॉपर्टीज में जाना है। प्रॉपर्टीज के जाने के बाद आपके सिक्योरिटी वाले टैब में जाना है और हो सकता है यहाँ पर मेरा ऑथराइजेशन यूजर शो कर रहा है, सिस्टम शो कर रहा है, एडमिनिस्ट्रेटर शो कर रहा है और यूजर शो कर रहा है। हो सकता है आपकी कंडीशन में ये ऑप्शन नहीं आ रहा हो, तो आपको क्या करना है, इस ऑप्शन पे आपको फुल कंट्रोल देना है। तो अगर ऑप्शन नहीं आ रहा है या आ रहा है, दोनों कंडीशन में मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको एडिट पे ऑप्शन पे जाना है। एडिट के ऑप्शन के बाद यहाँ पर आपको सभी सिस्टम दिखा देंगे। आपको अगर ये ऑप्शन नहीं आ रहा है ऑथराइजेशन यूजर, तो आपको ऐड पे जाना है और आपको ये टाइप करना है। टाइप करने के बाद मैं आपको टाइप करके दिखा देता हूँ।
इस तरह से आप टाइप कर लेंगे और चेक नेम करेंगे। चेक नेम करने पर आपका यहाँ पर प्रॉपर आ जाएगा और इसको आप सिलेक्ट करके जैसे ही ओके करेंगे वो यहाँ पर आपका शो हो जाएगा। तो इस तरह से आपको यहाँ पर टैब ऐड कर लेनी है। इसके अलावा आपको एवरीवन एवरीवन आपको टाइप करना है, फिर चेक पे करना है, सिलेक्ट करके आपको ओके कर देना है। तो यहाँ पर आपका एवरीवन ऐड हो गया है। इसके बाद आपको एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेटर ऑलरेडी है, नहीं है तो आपको इस तरह से एडमिनिस्ट्रेटर, ये सब आपको सेटिंग यहाँ पर ऐड कर लेनी है। इसके बाद आपको इन ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और फुल कंट्रोल पे क्लिक करना है। आपको एक एक करके जो भी आपका नहीं है सभी पर आपको फुल कंट्रोल दे देना है। यूजर वगैरह पे जैसे ही आप फुल कंट्रोल देंगे, अप्लाई ओके करेंगे, आपकी ड्राइव पर वो परमिशन ऐड हो जाएगी, यानी कि जब आपके चेक डिस्क चल सकता है या हो सकता है कि आपका डाटा ओपन हो जाए। तो अभी मैं यहाँ पर इसको क्लोज कर देता हूँ। तो गाइज ये थे आपके दोनों ऑप्शन जिसके थ्रू आप अपने RAW hard drive का डाटा इजिली रिकवर कर सकते हैं, वो भी बिना डाटा लॉस किए हुए। तो गाइस अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन का घंटा प्रेस करना ना भूले, जिससे आपको आगे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो थैंक यू.